थंबनेल में मैंने कोई क्लिकबेट नहीं किया है, उसके बारे में जरूर बात करूंगा। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। Jungle Cruise, वैसे तो ये film थिएटर्स में बहुत पहले रिलीज हो गई थी, लेकिन लॉकडाउन के चलते बहुत जगह नहीं भी हुई, पर फाइनली मैंने ये मूवी देख ली है Disney प्लस hotstar पर, वो भी हिंदी में। और अगर आपको Adventure Fantasy टाइप फिल्में देखना ज्यादा पसंद है, जिसमें एक इमेजिनेटिव वर्ल्ड होता है और किसी चीज को पाने की तलाश होती रहती है, चाहे वो छिपा हुआ खजाना हो, कोई ऐतिहासिक वस्तु हो या कोई जादुई चीज, उन्हें ढूंढने का एक अलग ही Adventure होता है। और अगर आपको Adventure में Fantasy का तड़का पसंद है तो ये मूवी आपको निराश नहीं करेगी। film का रन टाइम वैसे ऑलमोस्ट दो घंटे का है और फर्स्ट पंद्रह मिनट तक आपको समझ में ही नहीं आएगा कि film में चल क्या रहा है, लेकिन धीरे धीरे जब स्टोरी आगे बढ़ती है तो उसे समझने में आसानी भी होती है और film देखने में मजा भी आने लगता है। film को देखते वक्त मेरे दिमाग में ऐसे कई बार मोमेंट्स या विजुअल्स आए जो किसी और film को ही याद दिला रहे थे। कभी Pirates of the Caribbean specially first और लास्ट पार्ट, कभी the mummy जिसमें भाई बहन मम्मी के खजाने की खोज में निकलते हैं, तो कभी किंग कॉन्ग, किंग कॉन्ग का जो जंगल वाला एनवायरनमेंट है स्पेशली वो। और स्टोरी की अगर बात करें तो खजाने की तलाश वाली Adventure स्टोरीज आपने इसके पहले भी काफी देखी होगी। हालांकि इसमें खजाना एक पेड़ है या कहे उस पेड़ के फूल है, जिसके सिर्फ एक पंखुड़ी से किसी भी इंसान की कोई भी बीमारी ठीक हो सकती है, यहाँ तक कि उसे अमर भी बना सकती है। पर वो पेड़ कहाँ है और कैसे वो लोग उस पेड़ की एक अलग ही छुपी हुई दुनिया में जाते हैं, वो उस पेड़ तक पहुंच पाते हैं कि नहीं, ये आपको film देखने के बाद पता चल ही जाएगा। बाकी इसमें Adventure के साथ Rock की कॉमेडी भी भरपूर जगह पर है, जो बहुत से जगह पर आपको हंसाने में कामयाब हो भी जाती है। बाकी स्टोरी को थोड़ा बाजू में रखा जाए तो इस film का वीएफएक्स काफी अच्छा है। अगर आपने Pirates of the Caribbean movie देखी है तो उसमें जिस तरीके से वो पायरेट शापित रहते हैं और उन्हें एक क्रिएचर फॉर्म में दिखाते हैं, वैसे की ही झलक आपको इस film में भी देखने को मिलेगी। बाकी मुझे लगा कि ये मूवी दो घंटे की बजाय डेढ़ घंटे की होती तो ज्यादा एंटरटेनिंग होती। स्टोरी का प्लॉट पुराने जमाने का है, एटीज नाइनटीज के बीच का, तो पूरा ध्यान रखा गया है कि उस समय लोग कैसे रहते थे, क्या पहनते थे और इवन उनकी सोच कैसी थी। एक्टिंग के मामले में दोनों लीड कैरेक्टर्स की केमिस्ट्री और उन दोनों की कॉमेडी टाइमिंग आपको बहुत पसंद आएगी। film के ऑलमोस्ट एक सवा घंटे के बाद Dwayne Johnson के कैरेक्टर को लेकर एक बहुत बड़ा ट्विस्ट सामने आता है, जो मूवी का पूरा प्लॉट ही चेंज कर देगा, और वो अच्छा भी था। अब बात करें इसकी हिंदी डबिंग की, तो सभी की डबिंग और आवाज कैरेक्टर्स के साथ मैच करती है, एक्सेप्ट Dwayne Johnson के। उन्हें सुनते वक्त हर बार थॉर वाली इमेज सामने आ रही थी, क्योंकि Dwayne Johnson को इस बार थॉर के official Hindi voice actor Gaurav Chopra sir ने डब किया है। अगर आप हिंदी डबिंग के फैन हो तो स्टार्टिंग में आपको थोड़ा सा ऑकवर्ड लगेगा, लेकिन मूवी के एंड तक आपके कानों को उसकी आदत भी हो जाएगी। थंबनेल समझ में आया? पूरे मूवी में सिर्फ एक बार हिंदी डायलॉग में बॉलीवुड रेफरेंस दिया गया है, पर वो सुनने के बाद मुझे हंसी जरूर आई थी। ओ स्त्री कल आना। वैसे न्यूज की माने तो इस film का सीक्वल भी आएगा। बाकी अगर आपने ये मूवी देखी है तो कमेंट में मुझे लिखकर बताइए कि आपको ये मूवी कैसे लगी। मैं दूंगा इस मूवी को थ्री आउट ऑफ फाइव स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।